Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज मैं आप सभी के लिए बहुत ही आसान और ज़बरदस्त नुस्खा लेकर आई हूँ, जिससे आप सिर्फ दो चीज़ों से कई बीमारियों से छुटकारा पा सकते हैं। यदि आप मोटापा से परेशान हैं तो मोटापा भी जड़ से ख़त्म होगा। जी हाँ दोस्तों, यदि आप वज़न को कम करना चाहते हैं तो इस नुस्खा से आप वज़न को भी आसानी से कम कर पाएंगे। यदि आपको भूख ना लगने की समस्या है तो वह भी दूर होगा। भूख यदि आपको नहीं लगता है तो यदि आप इससे सेवन करते हैं तो आपको भूख ना लगने की समस्या भी दूर होगी। यदि पेट में गैस हो गया है, काफ़ी पेट फूला फूला सा रहता है, कब्ज है, पेट अच्छी तरीके से साफ़ नहीं होता है, यानी कि कहे तो पेट से जितनी भी जुड़ी समस्या है उसे आप जड़ से ख़त्म कर सकते हो। और सिर में दर्द है, कभी-कभी ऐसा होता है कि हमें गैस के कारण भी सिर में दर्द हो जाता है, तो यदि आपको गैस के कारण सिर में दर्द है तो उसे आप जड़ से ख़त्म कर सकते हैं। या जैसा भी सिर में दर्द हो उसे आप आसानी से ठीक कर पाएंगे सिर्फ दो चीज़ों से। और कब्ज़ को भी जड़ से ख़त्म करता है। यदि पेट में कब्ज़ हो गया है और पेट अच्छी तरीके से साफ़ नहीं हो पा रहा है तो उसे भी आसानी से ख़त्म कर सकते हैं। इतना पावरफुल और इतना अच्छा होता है यह नुस्खा। बहुत ही आसान इसे बनाना है। इसे कैसे बनाना है मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगी। यह है, आप सभी जानते होंगे, सौंफ। सौंफ बड़े और बच्चे आप सभी को दे सकते हैं। बहुत ही गुणकारी होता है और बहुत ही पावरफुल होता है। जहाँ तक कि गैस की समस्या को वो जड़ से ख़त्म करता है, पाचन शक्ति को मजबूत बनाता है और इतना अच्छा होता है सौंफ की हमारे सेहत के लिए कि इस यदि भूख न लगने की समस्या है तो आप उस समय भी सौंफ का सेवन करें, भूख न लगने की समस्या दूर होगी। यदि आपको यानी कि वज़न ज़्यादा बढ़ गया है, वज़न को कम करना चाहते हैं तो सौंफ का पानी बहुत ही अच्छा होता है वज़न को कम करने के लिए, वेट लॉस के लिए सौंफ का पानी बहुत ही पावरफुल और बहुत ही अच्छा वर्क करता करता है। यदि गैस की समस्या है, आपका पेट में कब्ज हो गया है तो उससे भी जड़ से ख़त्म करता है। पेट साफ़ अच्छी तरीके से नहीं होता है उसमें भी बहुत ही अच्छा यह काम करता है। यदि आपको सिर दर्द की समस्या है गैस के कारण तो उसे भी जड़ से ख़त्म करेगा। इतना आसान और इतना पावरफुल होता है यह। तो हमें इसे कैसे बनाना है और कैसे बनाना चाहिए, कितना लेना चाहिए, अभी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी। <clears throat> एक गिलास पानी लेना है और उसमें आपको दो चम्मच पानी को पहले अच्छी तरीके से गर्म करना है और दो चम्मच सौंफ डालना है। जब अच्छी तरीके से उबाल आ जाएगी तो उसमें हम ऐड करेंगे इलायची। ये जो हरी वाली इलायची होती है, ये हरी वाली इलायची आपको दो लेना है। इसको अच्छी तरीके से आप कूट लें और इसमें से दो इलायची आपको डालना है और मीडियम फ्लेम पे आप तीन से चार मिनट तक इसको अच्छी तरीके से पकाएं।
तीन से चार मिनट तक इसको अच्छी तरीके से पकाना है। जब यह पक जाएगा तो यदि आप मीठा पीना चाहते हैं तो इसमें थोड़ी सी आप मिश्री ऐड कर लें। यदि आप ऐसी ही चाय की तरह पीना चाहते हैं बगैर मीठा मीठा तो आप बगैर मीठा भी पी सकते हैं। यदि आप मीठा करना चाहते हैं तो थोड़ी सी मिश्री ऐड कर लें। इस तरीके से अच्छी तरह से पकाकर और चाय की तरह इसका सेवन करें। आप सुबह भी कर सकते हैं, शाम को भी कर सकते हैं और रात और रात में भी इसका सेवन कर सकते हैं। यदि आप वज़न को कम करना चाहते हैं तो सुबह खाली पेट इस चाय को लो। यदि आप गैस की समस्या से परेशान हो तो रात में खाना खाने के बाद इस चाय को ले सकते हैं। सुबह पेट अच्छी तरीके से साफ़ होगी और बहुत अच्छा वर्क करेगा। यदि आपको सिर में जब भी दर्द हो तो उस समय आप इस चाय को बनाकर पिए, आपको सिर दर्द की समस्या बहुत जल्दी दूर होगी। यदि गैस की समस्या है वो भी ख़त्म होगा और भूख न लगने की समस्या को भी जड़ से ख़त्म करता है। इतना असरदार होता है यह नुस्खा। इसे बनाना बहुत ही ईजी है, आसानी से आप बना सकते हैं और कई बीमारियों से आप छुटकारा पा सकते हैं। इतना पावरफुल और इतना इफ़ेक्टिव है यह नुस्खा। आसानी से आप घर में बनाएं और सिर दर्द की समस्या से, गैस की समस्या से छुटकारा पाए। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट करें। मिलती हूँ अगले न्यू वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। नमस्कार।